हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जियो news में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है,
मोदी सरकार ने बेरोजगारी को खत्म करने के लिए उठाया बड़ा कदम, करियर सर्विस सेंटर पर मिलेगी हर छोटी बड़ी नौकरी की जानकारी। जी हां दोस्तों, बेरोजगारी को लेकर के विपक्ष ने लगातार मोदी सरकार को घेरा है। ऐसे में यह समस्या मोदी सरकार 2.0 के सामने सबसे बड़ी चुनौती है। आपको बता दें कि इस मुद्दे से निपटने के लिए सरकार एक नया कदम उठाने जा रही है। जी हां दोस्तों, दरअसल सरकार प्राइवेट कंपनियों को दोबारा आग्रह करेगी कि वह अपने यहां नौकरी देने के लिए नेशनल करियर सर्विस सेंटर का उपयोग करे। आपको बता दें कि सर्विस सेंटर का रजिस्टर बेरोजगारों की तादाद दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, लेकिन उसके अनुसार नौकरियों की कमी है। आपको बता दें कि इस सर्विस सेंटर पर रजिस्टर बेरोजगारों की तादाद लगभग एक करोड़ से ज्यादा हो चुकी है। यही कारण है कि अब सरकार चाहती है कि हर छोटी बड़े नौकरियों की सूचना यहां दी जाए, जिससे नौकरी तलाश रहे युवाओं को अवसर मिलेगा। आपको बता दें कि नेशनल करियर सर्विस सेंटर को साल 2015 में लॉन्च किया गया था। तब से department of personnel and training की ओर से सभी मंत्रालयों और विभागों के द्वारा जारी निर्देश में कहा गया था कि अगर कोई भी जानकारी पद नियुक्त होती है तो इसकी जानकारी नेशनल करियर सर्विस सेंटर को देना अनिवार्य होगा। इस सर्विस सेंटर के गठन से पहले सूचना सिर्फ रोजगार समाचार में दी जाती थी। आपको बता दें कि अब निर्देश के अनुसार यूपीएससी और एसएससी की परीक्षा को छोड़ करके सभी तरीके के नौकरी के बारे में सूचना इस पर मिलेगी।
जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, Bharat में इसी साल होगी 5G spectrum की नीलामी, एक लाख गांव बनेंगे डिजिटल गांव। जी हाँ दोस्तों, देश में बढ़ते डिजिटलाइजेशन के दौर में 4G internet speed का अनुभव लेने के बाद अब 5G spectrum की ओर बढ़ने की तैयारी जोरों पर है। 2019-20 कैलेंडर ईयर में देश में 5G spectrum की नीलामी की जा सकती है। इसके अलावा जल्द ही देश में एक लाख गांव को डिजिटल गांव बना सकते हैं। आपको बता दें कि 5G को लेकर के तैयारियां जोरों पर है और आने वाले 100 दिनों में 5G spectrum की टेस्टिंग शुरू करने का लक्ष्य किया गया है। इसके साथ ही इसी साल इसकी नीलामी के लिए प्राथमिकताओं के साथ काम किया जाएगा। 5G के अलावा एक लाख गांव को डिजिटल गांव बनाने पर काम करना शुरू कर दिया जाएगा। आपको बता दें कि अभी तक देश में 700 गांव डिजिटल गांव हो चुके हैं।
जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, Bharat तोड़ेगी सारे रिकॉर्ड, salmankhan की इन फिल्मों ने की थी ईद पर सबसे ज्यादा कमाई। जी हाँ दोस्तों, salmankhan की मच अवेटेड फिल्म Bharat कल बॉक्स ऑफिस पर दस्तक देने जा रही है। हमेशा की तरह इस बार भी salmankhan की फिल्म ईद के मौके पर अकेले ही दस्तक देने वाली है और इसकी कमाई को लेकर के अलग-अलग कवायद शुरू हो गए हैं। Bharat को पूरे देश में 4000 से ज्यादा स्क्रीन पर रिलीज किया जाएगा और वहीं ऑरेंज रीन के लिए इस फिल्म को 1250 स्क्रीन मिल गए हैं।
उम्मीद यह जताई जा रही है कि salmankhan की ये फिल्म उनकी पिछले सभी ईद पर रिलीज की गई फिल्मों की कमाई रिकॉर्ड तोड़ने वाली है। ट्रेड एनालिटिक्स का कहना है कि फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक नया रिकॉर्ड बना सकती है। आपको बता दें कि भले ही salmankhan की फिल्म अकेले ही बॉक्स ऑफिस पर दस्तक दे रही है, लेकिन इस बार उनकी कमाई में वर्ल्ड का सेंधमारी कर सकता है। भारतीय क्रिकेट टीम को लेकर के दीवानगी किसी से छुपी नहीं है। कल यानी 5 जून को भारतीय विश्व क्रिकेट टीम वर्ल्ड कप में अपना पहला मैच खेलने जा रही है। आपको बता दें कि ईद के मौके पर रिलीज salmankhan की फिल्मों में 2016 में आई सुल्तान ने अब तक सबसे बड़ी ओपनिंग हासिल की थी। फिल्म में बॉक्स ऑफिस पर पहले ही दिन छत्तीस दशमलव पाँच चार करोड़ रुपए की कमाई की थी और वहीं पहले ही वीकेंड में फिल्म 100 करोड़ का आंकड़ा पार कर चुका था और यह 180 करोड़ की कमाई की थी। और आपको बता दें कि सुल्तान का पहला वीकेंड 5 दिन का था क्योंकि फिल्म बुधवार को रिलीज हो गई थी। वहीं अब बात करें salmankhan की, अगर पिछले साल की रिलीज हुई तो फिल्म को रिकॉर्ड देखते तो उम्मीद यह जताई जा रही है कि ये फिल्म पिछले साल की रिपोर्ट तोड़ सकती है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, फिर साथ आएंगे लालू नीतीश। जेडीयू बीजेपी के रिश्ते को लेकर के कवायसों का दौर जारी। जी हाँ दोस्तों, बिहार में जेडीयू और बीजेपी के रिश्ते को लेकर के कवायसों का दौर जारी है। पटना में राजनीतिक दलों की इफ्तार पार्टियों में इसको और हवा दे दी है। लोकसभा चुनाव में चारों खाने चित हुए महागठबंधन के नेता भी अब नीतीश कुमार के सियासी संजीवनी तलाशने में लगे हैं और मौके का फायदा उठाना चाहते हैं। बीजेपी और जेडीयू मनमुटाव की खबरों के बीच पटना में एलजेपी की इफ्तार पार्टी में सीएम नीतीश कुमार और डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी एक साथ दिखे हैं और फिर कामयाबी की दौर शुरू हो गया है। सवाल यही है कि आखिर दोनों पार्टियों के बीच क्या चल रहा है, क्या दोनों की दूरी बढ़ रही है, क्या सब कुछ पहले जैसा ही है। आपको बता दें कि इससे पहले जेडीयू और बीजेपी के नेता एक दूसरे के इफ्तार पार्टी में शामिल नहीं हुए थे। इसके बाद अटकलों का बाजार गर्म हो गया था। दोनों पार्टियों ने ऑल इन वेल नहीं है, इसीलिए उनके नेता एक मंच पर साथ नहीं दिखाई देते हैं। आपको बता दें कि जेडीयू कह रही है कि मोदी कैबिनेट में एक मंत्री पद के ऑफर को ठुकराने का मतलब ये नहीं है कि हम एनडीए से दूर हो रहे हैं। आपको बता दें कि इससे पहले भी जीतन राम मांझी की इफ्तार पार्टी में भी बिहार के सियासी काफी सुर्खियों में रही है, क्योंकि इसमें पूर्व सीएम राबड़ी देवी और उनके बेटे तेज प्रताप के अलावा सीएम नीतीश कुमार भी शरीक हुए थे। जीतन राम मांझी भी नीतीश कुमार की इफ्तार में शामिल हुए थे। मांझी वैसे तो महागठबंधन में शामिल है, लेकिन बीजेपी के खिलाफ लड़ाई में उन्होंने नीतीश कुमार को भी साथ आने का न्योता दे दिया है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है आरबीआई का बड़ा फैसला, अब किसी भी नए बैंक को नहीं मिलेगा लाइसेंस। जी हाँ दोस्तों, रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति के ऐलान के पहले एक बड़ी खबर आ गई है। आपको बता दें कि सेंट्रल बैंक ने नए बैंक को फिलहाल लाइसेंस नहीं जारी करने का फैसला किया है। यह फैसला बैंक के टॉप अधिकारियों ने मिलकर के किया है। आपको बता दें कि रिजर्व बैंक के बोर्ड ऑफ फाइनेंशियल सुपरविजन ने यह फैसला किया है।
बैंक ने टॉप मैनेजमेंट के सैद्धांतिक तौर पर एक नई लाइसेंस नहीं जारी करने का फैसला किया गया है। उम्मीद की जा रही है कि अगले दो तीन वर्षों तक नई बैंकों को लाइसेंस नहीं जारी करने पर सहमति बनी है। फाइनेंशियल सुपरविजन बोर्ड ने बैंक को वर्तमान हालात को देखते हुए यह फैसला किया है। नई लाइसेंस प्राप्त बैंकों की हालात को देखते हुए आरबीआई इस दिशा में सोचने के लिए मजबूर हो गया है। आपको बता दें कि जब रघुराम राजन रिजर्व बैंक के गवर्नर थे तब उन्होंने ऑन टैप का नियम लगाया था। इसके तहत कभी भी बैंकों को लाइसेंस जारी करने की नीति अपनाई गई थी। नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉरपोरेशन और बैंक मर्जर को central bank case to case base पर फैसला किया गया है। आपको बता दें कि आईडीएफसी बैंक बंधन बैंक को 2015 में फुल बैंक का लाइसेंस मिला था। आईडीएफसी बैंक का आधिकारिक कैपिटल फर्स्ट के साथ मर्जर करना पड़ा है। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर आ रही है मध्य प्रदेश से। ओबीसी को 27 प्रतिशत आरक्षण की तैयारी, कैबिनेट ने दी मंजूरी। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश सरकार ने कैबिनेट बैठक में कर्मचारियों पेंशनर्स के साथ ओबीसी वर्ग के लिए दो बड़े फैसले किए हैं। सरकार ने 1 जनवरी 2019 से तीन फीसदी डीए की मंजूरी दे दी है। इसका लाभ सात लाख कर्मचारियों और अधिकारियों के साथ लगभग साढ़े चार लाख पेंशनर्स को भी मिलेगा। दूसरे फैसले में सरकार ने अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए प्रदेश में 27 फीसदी आरक्षण के प्रपोजल को मंजूरी दे दी है। ओबीसी आरक्षण के मसले को अब मानसून सत्र में पेश किया जाएगा। ओबीसी आरक्षण को बढ़ाने के लिए घोषित मुख्यमंत्री कमलनाथ ने चुनाव से पहले यह की थी और इसे वचन पत्र में भी शामिल किया था। ऐसे में अब सरकार के आने के बाद शासन ने 8 मार्च को ओबीसी आरक्षण 14 प्रतिशत से बढ़ाकर के 27 प्रतिशत करने का फैसला कर दिया है। इसका अध्यादेश भी जारी किया गया है, लेकिन 10 दिन बाद ही इस फैसले को मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने चुनौती दे दी थी और हाईकोर्ट ने इस फैसले पर रोक लगा दी थी। आपको बता दें कि अभी तक प्रदेश में अनुसूचित जाति और जनजातियों को 36 फीसदी आरक्षण मिल रहा है। ऐसे में अब सरकार को अपने सभी विभागों में भर्तियों के नियमों में बदलाव करना होगा। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, पाकिस्तान में महंगाई से बेहाल लोग, अठहत्तर फीसदी बढ़े प्याज के दाम। जी हाँ दोस्तों, आर्थिक तंगी से जूझ रहे पाकिस्तान की जनता को महंगाई से बेहाल कर दिया है। मई माह के खाद्य पदार्थों और ईंधन के दामों में जोरदार बढ़ोतरी में मई में महंगाई की वार्षिक उपभोक्ता मुद्रास्फीति एक माह पहले आठ दशमलव आठ दो प्रतिशत की तुलना में बढ़कर के नौ दशमलव एक एक प्रतिशत तक पहुंच गई है। पाकिस्तान सांख्यिकी ब्यूरो के नवीनतम आंकड़े के अनुसार मई में मुद्रास्फीति की औसत दर सात दशमलव एक नौ प्रतिशत रही है। मई 2019 में थोक मूल्य सूचकांक की महंगाई एक दशमलव चार तीन प्रतिशत और संवेदनशील मूल्य सूचकांक जीरो दशमलव सात आठ प्रतिशत उछला है, जिसमें ब्यूरो के अनुसार मुद्रास्फीति को बढ़ोतरी के मुख्य रूप से ईंधन और खाद्य पदार्थों का योगदान रहा है। आपको बता दें, खाद्य पदार्थों में प्याज के दाम सतहत्तर दशमलव पाँच दो प्रतिशत, तरबूज में पचपन दशमलव सात तीन प्रतिशत, टमाटर में छियालीस दशमलव एक एक प्रतिशत, नींबू में तैंतालीस दशमलव चार छह प्रतिशत और चीनी में छब्बीस दशमलव पाँच तीन प्रतिशत महंगाई हो गई है। आपको बता दें कि लहसुन में लगभग पचास फीसदी, मूंग में पैंतीस दशमलव छः पाँच प्रतिशत, आम में अट्ठाईस दशमलव नौ नौ प्रतिशत और टमाटर में बारह दशमलव चार प्रतिशत बढ़ गया है। अन्य खाद्य पदार्थों में कीमतों की भी बढ़ोतरी की गई है। ईंधन में गैस के दाम पचासी दशमलव तीन एक प्रतिशत, पेट्रोल में तेईस दशमलव छह तीन प्रतिशत, हाई स्पीड डीजल की कीमत में तेईस दशमलव आठ छह प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है।
हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने पर दिल्ली सरकार ने तय किया नया फॉर्मूला। जी हाँ दोस्तों, घनी आबादी के बीच प्रदूषण फैलाने वाली फैक्ट्रियों को ज्यादा जुर्माना देना पड़ेगा। दिल्ली सरकार की प्रदूषण नियंत्रण समिति ने प्रदूषण फैलाने वाले औद्योगिक इकाई के लिए जुर्माने का फॉर्मूला तैयार किया है। इसमें पर्यावरण पर पड़ने वाले प्रभाव के आधार पर उद्योगों को रेड, ऑरेंज और ग्रीन श्रेणी की बात भी कही गई है। दिल्ली में पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने वाले उद्यमियों पर दिल्ली पर्यावरण नियंत्रण समिति की ओर से जुर्माने का प्रावधान है, लेकिन इसके लिए कोई निश्चित फॉर्मूला नहीं होने के चलते अक्सर ही समितियों के अधिकारियों की ओर अंदाजा एकदम जुर्माना लगाया जाता है। हालांकि इस प्रक्रिया में तय तब तक मुश्किल साबित होता है जब तक कि उस फैक्ट्री द्वारा पर्यावरण को होने वाला नुकसान कितना है। इसके लिए फायदा फैक्ट्रियों को अदालत से भी मिलता है। आपको बता दें कि प्रदूषण फैलाने वाली फैक्ट्रियों को जिस जगह पर है उसका फर्क भी उस पर लगाए जाने वाले उसके जुर्माने पर पड़ेगा।